नमस्ते बच्चों, श्रुतलेख की श्रृंखला का ये बाईसवां ऑडियो है और आज हम लिखने जा रहे हैं ओ की मात्रा से बने हुए शब्द और उन शब्दों से बने हुए वाक्य। ओ की मात्रा के साथ साथ पिछली सभी मात्राएं जैसे ए की मात्रा, आई की मात्रा, छोटी ई की मात्रा, बड़ी ई की मात्रा, छोटे उ की मात्रा, बड़े उ की मात्रा और बड़े आ की मात्राएं भी यहाँ पर आ सकती हैं। तो आप खूब ध्यान से शब्द को सुनिएगा, शब्द की आवाज़ को सुनिएगा, उन आवाज़ों में जो मात्राएं हैं उन्हें ध्यान से सुनिएगा और सही मात्राओं को लगाने का पूरा प्रयास करिएगा। उम्मीद करते हैं कि आप नोटबुक और पेंसिल के साथ बैठ गए होंगे। तो शुरू करते हैं आज का श्रुतलेख। लिखिए पहला वाक्य, ढोल बजाओ। ढोल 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 बजाओ बजाओ, ढोल बजाओ। पूर्ण विराम। ढोल बजाओ। दूसरा वाक्य है, सच बोलो। सच बोलो। सच सच बोलो। ध्यान दीजिएगा, ब और ल दोनों पर ओ की मात्रा निकल रही है। वाक्य है सच बोलो। पूर्ण विराम। तीसरा वाक्य है, गोल मोल। गोल गोल मोल। ये एक ही शब्द है, इसलिए एक ही लाइन के नीचे सभी अक्षर लिखे जाएंगे। गोल मोल बात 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 मत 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 करो करो। गोल मोल बात मत करो।
बहुत बढ़िया, वाक्य पूरा हुआ, पूर्ण विराम लगा दीजिए। अगला वाक्य है, सोहन समोसे ले आओ। सभी बच्चे पहले पूरे वाक्य को सुन लें, उसके बाद उस वाक्य को अपने दिमाग में रख लीजिए और धीरे-धीरे एक-एक शब्द, एक-एक अक्षर और मात्राओं को ध्यान देते हुए लिखते जाएं। तो वाक्य सुनिए, सोहन समोसे ले आओ। लिखिए, सो ह न सोहन, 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 समोसे, समोसे, समोसे। यहाँ पर म पर ओ की मात्रा और पिछले अर्थात आखिरी सा पर ए की मात्रा निकल रही है। सोहन समोसे ले, ल पर ए की मात्रा। ए की मात्रा कैसे लगती है? तो अक्षर के ऊपर एक मात्रा चढ़ाई जाती है। ले आओ, आ ओ, आ, यहाँ पर बड़ा आ निकल रहा है, आ फिर ओ, ओ अक्षर निकल रहा है, ओ स्वर निकल रहा है यहाँ पर। वाक्य पूरा हो जाने पर पूर्ण विराम लगा दीजिएगा। सोहन समोसे ले आओ, पूर्ण विराम। अखरोट, देखिए पहले वाक्य को पूरा सुनेंगे। अखरोट व दाल मोठ भी ले आओ। अखरोट, अखरोट, अ ख रो ट, ट, अखरोट व व दाल, दाल, दाल मोठ, दाल मोठ, दाल, दाल मो, मोठ, दाल मोठ।
भी भी भी, भ पर बड़ी ई की मात्रा, भी, ले, ल पर ए की मात्रा, ले, आओ, आ, ओ, आओ। वाक्य पूरा हुआ, पूर्ण विराम लगा दीजिए। अगला वाक्य है, पहले ध्यान से सुनिएगा, पूरा बड़ा वाक्य है क्योंकि ये। जोर जोर से चोर चोर का शोर मचा। जोर जोर से चोर चोर का शोर मचा। पूर्ण विराम। तो इस वाक्य को पहले आप अपने मन में एक या दो बार रिपीट कर लीजिए, दोहरा लीजिए, मन ही मन बोल लीजिए, ताकि जब आप लिखें तो आपको ध्यान रहे कि किस शब्द के बाद अगला शब्द कौन सा आने वाला है। जोर जोर से चोर चोर का शोर मचा। चलिए अब लिखते हैं। जोर जोर जोर। दूसरी बार भी जोर लिखना है। जब भी हमारे पास ऐसे ऐसे शब्द हों जहां पर एक ही शब्द दो बार आ रहा हो तो उन दोनों शब्दों के बीच में डैश लगा देते हैं। जोर जोर, अब इन दोनों जोर के बीच में एक डैश लगा दीजिए। जोर जोर से, स स पर एक ही मात्रा से, जोर जोर से चोर चोर। यहाँ पर भी दो शब्द हैं और दोनों शब्द एक ही जैसे हैं, इसलिए यहाँ पर भी डैश आ जाएगा। चोर चोर, का का का, शोर शोर। श कौन सा? शलजम वाला श। शोर मचा।
म चा, मचा। पूर्ण विराम। बहुत बढ़िया। देखिए आपने कितना लंबा वाक्य लिख लिया। बहुत बढ़िया। और अब आज के श्रुतलेख का आखिरी वाक्य, रोना धोना कम करो। रोना धोना कम करो। वाक्य को मन ही मन दोहरा लीजिए। रोना धोना कम करो। चलिए अब लिखते हैं। रो ना रोना, फिर धोना, ध ध से धनुष, ध, धोना धोना, धोना धोना, कम, क म कम, करो करो, क रो करो, रोना धोना कम करो। वाक्य पूरा हो गया है, इसलिए पूर्ण विराम लगा दीजिए। और अब आज का श्रुतलेख यहीं पूरा होता है। मिलते हैं आपसे अगले ऑडियो में।